Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे foreign trade and integration of markets. पिछले वीडियो तक हम लोगों ने चैप्टर की बेसिक जो थीम है ना उसे पकड़ लिया है। तो हमने देखा कि globalisation की जब आप बात करते हैं तो उसमें प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज जो है वो एक इंपॉर्टेंट फिनोमेना हो जाता है, ठीक है। And how is that production across countries carried out, ठीक है। तो उसमें मल्टीनेशनल कंपनीज जो होती है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। मल्टीनेशनल कंपनीज जो है वो किस तरह से globalisation प्रोसेस को स्ट्रेंथन करती है, तो what are the different routes through which multinational companies invest in any country, तो वो भी हमने पिछले वीडियो में देख लिया है। यहां तक की चीजें कंसोलिडेट कर ली, पकड़ के रखना, जाने मत देना, ठीक है। अब देखो क्या है, तो मल्टीनेशनल कंपनीज ऐसा करती क्या है, कोई मंत्र वंत्र थोड़ी ना मार देती कि globalisation हो जाता है। मल्टीनेशनल कंपनीज अल्टीमेटली डिपेंड किसके ऊपर होती है? फॉरेन ट्रेड के ऊपर। फॉरेन ट्रेड और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में डिफरेंस समझ में आता है, नहीं आता है? सारी चीजें हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको टॉपिक समझ में आया। जैसे टॉपिक समझ में आ गया मतलब हेडिंग समझ में आ गई, उसे आगे पूरी, पूरी कहानी समझ में आ जाएगी। क्लियर? देखो तो Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो वो Telegram चैनल ज्वाइन करने से आपको फायदा क्या है वो बताता हूं मैं, कि आपको नोट्स मिल जाएंगे सारे, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना आसानी से फ्री में। दूसरी चीज ये है कि कब कौन सा सेशन आने वाला उस चीज की अपडेट मिलती रहेगी आपको, तो मस्त मैं बता दूंगा, आप सेशन ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और फिर अगली चीज है कि Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, जहां पे आपको बहुत सारे एक्सक्लूसिव फीचर्स मिलेंगे, सच एज स्पेशल क्लास होती है, लीडर बोर्ड पे आप अपनी पोजीशन देख सकते हो, क्विज होती है, लाइव इंटरैक्टिव सेशंस होते हैं, वो सारी चीजें आप फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सप्लोर कर सकते हो using the code DIGRAJ, ठीक है। तो इसकी मदद से आप सारी चीजें क्या कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब अगर हम foreign trade and integration of markets पे बात करें तो multinational company no doubt globalisation process को एक तरह से क्या कर रही है, कैरी आउट करवा रही है, लेकिन मल्टीनेशनल कंपनी भी करती क्या है, ट्रेड करती है। और जब एक देश से दूसरे देश में क्या होता है, सामान खरीदा जाता है, बेचा जाता है, वो फॉरेन ट्रेड होता है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट मतलब जो मल्टीनेशनल कंपनीज ने किसी दूसरे देश में पैसा लगाया, वहां पे एक प्लांट खरीदा, जमीन खरीदी, वहां पे उन्होंने क्या किया, इन मशीनरी को ए, ए, कह सकते हैं एक तरह से इंस्टॉल किया, वो इन्वेस्टमेंट हो गया। अब वो इन्वेस्टमेंट के बाद में जो प्रोडक्ट बनाया उन्होंने, मान लो ये स्लाइड चेंजर बनाया, ठीक है, तो अब क्या होगा कि जो प्रोडक्ट बना, ये प्रोडक्ट क्या हो रहा है, ये प्रोडक्ट अमेरिका में भी बिक रहा है, यूरोप में भी बिक रहा है, ये प्रोडक्ट जो है अफ्रीका में भी बेच रहे हैं आप। तो ये जो अलग-अलग देशों में क्या हो रहा है, आप ट्रेड कर रहे हैं, सामान बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, उसे फॉरेन ट्रेड कहते हैं। और फॉरेन ट्रेड से अल्टीमेटली हो क्या रहा है सर, पैसा कमा रहे हैं, पैसा तो कमा रहे हैं, उसके अलावा क्या हो रहा है, फॉरेन ट्रेड से मार्केट्स का इंटीग्रेशन हो रहा है, ठीक है। उसके अलावा मार्केट्स का इंटीग्रेशन हो रहा है कि एक देश और दूसरा देश जो है उनके दोनों के, उन दोनों देशों के मार्केट जो है आपस में जुड़ गए, ठीक है। So this is the story, समझ में आया? This is the story. Foreign trade जो है तो फॉरेन ट्रेड से इंटीग्रेशन होता है मार्केट का, ये समझ में आ गया। और इसे अगर आप हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री का चश्मा लगाकर देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये आज की चीज नहीं है, ठीक है। हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से देखोगे तो सिंस एंशिएंट टाइम ट्रेड, ठीक है, trade between different countries used to happen. जैसे मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया क्या है कि ट्रैवलर्स आते थे, वो अपने साथ में सामान सामान लेके आते थे, ठीक है, यहां से पैसा लेके जाते थे, यहां सामान बेच जाते थे। तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से फॉरेन ट्रेड आज की चीज नहीं है, फॉरेन ट्रेड हमेशा से रहा है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया कर रहा है, वर्ल्ड वाइड आप अलग अलग सिविलाइजेशन जब हुआ करती थी तब आपको फॉरेन ट्रेड के एविडेंसेस मिले हैं। क्लियर हुआ? फिर क्या होता है, जैसे सी रूट्स, जब सी रूट्स एक्सप्लोर किए गए, डिस्कवर किए गए अलग अलग, तो ये ब्रिटिशर्स का काम क्या था, नाव बनाई और कूद गए समुद्र में नाव के साथ, ठीक है। और फिर क्या है, अलग अलग देशों में जाते थे, अलग अलग देशों से अलग अलग सामान ले जाते थे, स्पाइसेस ले जाते थे, क्लोथ ले जाते थे, क्योंकि क्या है, खाना खाते आता नहीं था उनको, उबाल उबाल के खा रहे थे, कपड़े पहनते नहीं थे, पत्ते लगा लगा के घुमा करते थे। तो इस तरह से क्या हो रहा है, इस तरह से यहां से rich fine quality of cloth भी लेके जाने लगे वो इंडिया से। तो इस तरह से जैसे East India Company coming to India, India आई थी क्यों वो, कभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी जो है, ब्रिटिश जो है वो रूल करने नहीं आए थे, ठीक है। वो तो उन्होंने देखा कि यहां लोग विभाजित हैं, टूटे हुए हैं, अलग अलग हिस्सों में, प्रांतों में बटे हुए हैं, तो क्यों ना राज कर लिया जाए। तो आए तो ट्रेड की तरह ही थे ना, ट्रेडर की तरह। तो यहां पे वही बताया गया है, और वो ट्रेडर की तरह आए, उन्होंने ऐसा इंटरलिंक करा कि बांध ही दिया जंजीरों में देश को, ठीक। तो इस तरह से फॉरेन ट्रेड जो है, फॉरेन ट्रेड से मार्केट्स का इंटीग्रेशन होता है, ये चीज आप, ये चीज आप एक्सेप्ट करोगे। और ये आज से नहीं होता, ये आदि काल से चला आ रहा है, ठीक है, एंशिएंट टाइम से जिससे अगर आप देखोगे तो आपको ये, ये चीज, इस चीज के साथ में एग्री करेगा कि एग्री करना पड़ेगा कि फॉरेन ट्रेड, ठीक है, is responsible for integration of market on a positive note, on a positive note, ठीक। अब ये ब्रिटिशर्स भी जैसे आए इंडिया में, आया समझ में। अब अगर आगे बढ़ते हैं तो सवाल ये आता है कि what is the basic function of foreign trade. Foreign trade से फायदा क्या है, क्यों इतने देश, मतलब अपना देश छोड़ के इतनी दूर जा रहे हैं सामान बेचने, घर परिवार बाल बीबी बच्चों को सबको छोड़ के, ठीक है। तो ये क्यों किया जा रहा है, what is the objective, what is the basic function of foreign trade. तो फॉरेन ट्रेड का बेसिक फंक्शन आप देखेंगे तो प्रोड्यूसर के पर्सपेक्टिव से भी और बायर के पर्सपेक्टिव से भी, दोनों के ही पर्सपेक्टिव से फॉरेन ट्रेड जो है बेनिफिशियल साबित होता है, ठीक है। समझ में यहां तक चीज मैं क्या बता रहा हूं, कहानी किधर चल रही है कि बेसिक फंक्शन क्या है फॉरेन ट्रेड का, तो प्रोड्यूसर और बायर जो है, मतलब कंज्यूमर जो है, दोनों को ही फायदे, दोनों ही क्या है विन विन सिचुएशन में, इसीलिए फॉरेन ट्रेड होता है। इसीलिए लोग अपना घर बार बाल बच्चे बीवी सबको छोड़ के कहां जाते हैं, दूर जाते हैं, दूर देशों में सामान बेचते हैं या फिर दूर देश, दूर देशों से सामान बुलाते हैं, ये सारी चीजें करते हैं। कारण क्या है उसके पीछे का, तो प्रोड्यूसर और बायर दोनों के पर्सपेक्टिव से समझना। एक क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है, देखो मैं समझा रहा हूं, what are the advantages of foreign trades, advantages producers को क्या है, एडवांटेजेस बायर्स को क्या है, समझ में आई मेरी बात। तो क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, क्वेश्चन कैसा भी आए, क्वेश्चन बहरूपिया है, लेकिन आपने जब कंसेप्ट पकड़ा है तो आपको सारी चीजें समझ में आना चाहिए। बाय अगर प्रोड्यूसर की बात करें तो foreign trade creates an opportunity for the producer to reach beyond the domestic market. जो डोमेस्टिक मार्केट है ना, ठीक है, तो अब क्या हो रहा है कि मान लीजिए इंडिया है, इंडिया में कोई प्रोड्यूसर है, किसी ने इंडिया में किसी प्रोड्यूसर ने मार्कर बनाया, अब वो मार्कर उसी ने क्या किया, उसी ने मार्कर को बना के उसी देश के अंदर सबको भी दे दिया, एक एक मार्कर लो, ये लो, सब ले लो एक एक मार्कर, खुश रहो। लेकिन अब क्या है, लेकिन अब उस मार्कर को उसे और पैसा कमाना है, उसे अपना बिजनेस और एक्सपैंड करना है, तो उससे क्या होगा कि फॉरेन ट्रेड जब वो करेगा, जब वो दूसरे देशों तक अपना सामान पहुंचाएगा, तो it creates an opportunity for the producer to reach beyond the domestic markets. Domestic markets मतलब वो जिस मार्केट में स्टैब्लिश्ड है उस मार्केट से और बाहर जाने का मौका उसे फॉरेन ट्रेड से मिलता है, ठीक है। तो फॉरेन ट्रेड क्या कर रहा है यहाँ पे, इंटरलिंक कर रहा है मार्केट्स को। अब इस देश से वो उस देश में पहुँच गया है, globalisation हो रहा है नहीं हो रहा है, हाँ बोलो उधर से, ठीक है, ये चीज होती है। Producer can sell their produce not only in market located within the country but can also compete in markets located in other countries of the world. और फिर क्या है, जब प्रोड्यूसर्स अपना प्रोडक्ट जो है या फिर कह सकते हैं प्रोड्यूसर्स अपनी रीच को अपनी डोमेस्टिक मार्केट से बाहर पहुंचाते हैं ना, तो they can compete with the other markets, ठीक है, they can compete with the producers in the other market, ठीक है। तो मान लो कि कहीं पे क्या है, कहीं पे, अ, कहीं, अ, फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा लेते हैं कि अफ्रीकन मार्केट में क्या है, अफ्रीकन मार्केट में क्वालिटी के नाम पे कुछ भी नहीं है, क्वालिटी के नाम पे कुछ भी नहीं है, वहाँ पे प्रोडक्ट्स ऐसा है बस कि कोई कॉम्पिटिटर, कंपटीशन नहीं है तो कुछ भी बेच दे रहे हैं लोग, कुछ भी खरीद ले रहे हैं। खाने के प्रोडक्ट्स में बात करो, कपड़ों में बात करो, कुछ भी, जैसे क्वालिटी नहीं है, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। मैं भी नहीं गया अफ्रीका, आप भी नहीं गए, हमें क्या पता क्या है वहाँ, लेकिन एक एग्जाम्पल ले रहे हैं कि वहाँ पे अगर अफ्रीकन मार्केट्स में मान लो कि क्वालिटी नहीं है प्रोडक्ट की, लेकिन जब इंडियन प्रोड्यूसर्स या फिर कह लो यूरोपियन प्रोड्यूसर्स पहुँचेंगे अफ्रीकन मार्केट में, तो वो क्या करेंगे, जब क्वालिटी प्रोडक्ट देंगे तो वो वहाँ के कॉम्पिटिटर्स के साथ में कंपीट करेंगे, जिससे वहाँ के कंपटीशन, वहाँ पे भी कंपटीशन क्रिएट होगा। और कंपटीशन का एक सीधा सा रूल क्या है कि क्वालिटी अपने आप इंप्रूव होने लगती है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे अगर आप समझोगे तो एक ये चीज भी होती है कि प्रोड्यूसर जो है वो अपने प्रोड्यूस को अपने मार्केट से बाहर बेच रहे हैं, but can can also compete in the market located in other countries of the world, ठीक है। बेचना और बेचने के साथ साथ कंपीट कर सकते हैं वो, ठीक है। फिर क्या है, cost of production is reduced. Cost of production कैसे रिड्यूस हो जाता है कि मैंने आपको बताया कि multinational companies owns and controls productions in different countries. What is the reason behind it कि जब वो एक से ज्यादा देशों में ट्रेड करेंगे, ठीक है, प्रोड्यूस करेंगे, तो वो यहाँ पे आपको ये प्रोड्यूसर्स का एग्जांपल समझना पड़ेगा कि फॉरेन ट्रेड अल्टीमेटली globalisation होता है। Globalisation जब हो रहा है तो जैसे अलग-अलग देशों से अगर प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस किया जा रहा है, क्यों डिजाइन यूएसए में बनाया, ठीक है, क्यों मैन्युफैक्चरिंग चाइना में करवाई, क्यों आफ्टर सेल सर्विसेज इंडिया से दी, क्योंकि ये सारी प्रोसेस से कॉस्ट रिड्यूस हो गई, कम पैसे में काम हो गया। तो प्रोड्यूसर्स को एक एग्जाम, एक फायदा ये भी होता है, एक एडवांटेज ये भी होता है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को वो रिड्यूस कर सकते हैं। किसकी मदद से? फॉरेन ट्रेड की मदद से। आया समझ में? तो कुल मिला के जो प्रोड्यूसर्स होंगे ना, तो फॉरेन ट्रेड होगा तो प्रोड्यूसर्स को ये फायदा होगा। क्या फायदा होगा कि वो एक ग्लोबलाइज्ड प्रोड्यूसर के रूप में निकल के आ जाएँगे। अब वहीं पे उसी एंड पे अगर हम कंज्यूमर्स की बात करें या फिर बायर्स की बात करें तो import of goods produced in other country is one way of expanding the choices of goods beyond what is domestically, domestically produced. जिस तरह से जब प्रोड्यूसर्स एक मार्केट से दूसरे मार्केट पहुँच सकते हैं तो दूसरे मार्केट में जो बायर है, कंज्यूमर है ना, उससे क्या फायदा होगा पता है? वो ये देखेगा कि यार मुझे अब वैरायटी मिल रही है, पहले मैं सिर्फ अपने ही देश का सामान खरीद सकता था, अब मैं दूसरे देश से भी सामान खरीद सकता हूँ। बहुत सिंपल एग्जांपल है इसमें क्या हो रहा है कि मान लो जैसे अब आप कार्स की बात कर रहे हैं, जो हमने चैप्टर की स्टार्टिंग में करा था, तो एक समय पे जब कह सकते हैं फॉरेन ट्रेड उतना ज्यादा नहीं होता था हमारे देश में, नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले की बात करें जब लिबरलाइजेशन नहीं था। लिबरलाइजेशन क्या है आगे आने वाले वीडियोस में समझोगे आप अच्छे से। और तब क्या होता था, तब हमारे पास ऑप्शन नहीं रहता था, वही एम्बेसडर गाड़ी खरीद लो या फिर फिएट वगैरह की एक दो चार गाड़ियाँ जो रहती थी, चार मॉडल है गिनती के, वो खरीद लो। आज कार्स के इतने मॉडल हैं, ठीक है, कि आप
पता भी नहीं लगा सकते कितनी कार्स है मार्केट में। कारण, कारण सिंपल सा ये है कि आज फॉरेन ट्रेड जो हो रहा है तो उसके चलते, उसके चलते आपको ये देखने मिल रहा है कि जब इंपोर्ट होता है दूसरे देशों में जो गुड्स प्रोड्यूस है उनका, तो उससे क्या होता है कि कंज्यूमर्स जो है, बायर्स जो है, तो उनकी चॉइस एक्सपैंड हो जाती है, उन्हें क्या मिल जाते हैं, मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक है, to choose from. Domestically produce जो गुड्स हैं उसके अलावा भी उन्हें क्या है, इंपोर्टेड गुड्स मिलने लगते हैं। तो बायर्स को एक ये फायदा है क्या कि मल्टीपल वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स उन्हें मिल सकते हैं। फिर क्या है, competition among the producer reduces the price and quality improves. Competition जब होता है तो क्या बताया मैंने आपको, कंपटीशन का सीधा सा रूल प्रोड्यूसर के लिए यह है कि उन्हें बेस्ट देना पड़ेगा, और कंज्यूमर के लिए कंपटीशन का एडवांटेज ये है कि सब अपना अपना बेस्ट देंगे तो अल्टीमेटली मार्केट में क्या होगा, क्वालिटी इंप्रूव होगी, कम प्राइस में चीज मिलेंगी और बेहतर क्वालिटी की चीज मिलेंगी। ये क्या हो जाता है, ये बायर को एडवांटेज हो जाता है, ठीक है। अब मेरी बात सुन लो अच्छे से, एक क्वेश्चन सीधा बनता है, वो फॉरेन ट्रेड भी नहीं पूछेंगे, वो इंटर Integration of Markets भी नहीं पूछेंगे, उन्होंने सिर्फ इतना पूछा है कि आप हमें ये बताओ कि एडवांटेजेस क्या है फॉरेन ट्रेड के, हमें नहीं जानना फॉरेन ट्रेड क्या होता है। तो प्रोड्यूसर्स के लिए ये एडवांटेज है, ठीक है,
अपने मार्केट, डोमेस्टिक मार्केट से बाहर जाके वो बेच सकते हैं सामान, कंपीट कर सकते हैं, कम कॉस्ट में काम करवा सकते हैं। और प्रोड्यूसर्स, प्रोड्यूसर्स का हो गया, बायर्स के लिए एडवांटेज ये है कि उन्हें क्या मिल जाएँगे, they, they get multiple options to choose from, and with the competition, foreign trade है, कंपटीशन होगा, अलग-अलग बायर्स आएँगे तो एंड विद द कंपटीशन क्या होगा, प्राइस और क्वालिटी जो होगा वो इंप्रूव होगा, ठीक है, रिड्यूस हो जाएगा प्राइस और क्वालिटी हो जाएगी इंप्रूव। ये दो फायदे जो हैं ये किसको मिल जाएँगे, बायर्स को मिल जाएँगे। समझ में मेरी बात? तो बायर्स भी कुछ इस तरह से क्या है, मल्टीपल थिंग्स को ट्राई आउट कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि उनके पास में फॉरेन ट्रेड के चलते multiple options to choose from है। आया समझ में? बायर्स और कंज्यूमर्स, प्रोड्यूसर जो है, मतलब कंज्यूमर और बायर एक ही चीज होगी, प्रोड्यूसर अलग होगी, तो दोनों को ही फायदे हैं। Foreign trade thus results in connecting the market और integration of market in different countries, ठीक है। तो फॉरेन ट्रेड से क्या हो रहा है, मार्केट कनेक्ट हो रहा है, इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट आपको अलग-अलग कंट्रीज का देखने को मिल रहा है, वही जो हमारी हेडिंग थी। समझ में आया? Foreign trade, Chinese toys in India. अब इसका एक एग्जांपल जैसे बताया गया है कि फॉरेन ट्रेड से जो इंटीग्रेशन हो रहा है मार्केट का, बायर्स को फायदा हो रहा है, प्रोड्यूसर्स को फायदा हो रहा है, वो कैसे हो रहा है वो मैं समझाता हूं आपको। चाइनीज टॉयज का यहाँ पे एग्जांपल लिया गया है, ठीक है। अब इस एग्जांपल को अच्छे से समझना, सुनो मेरी बात बहुत, इस एग्जाम को, एग्जाम्पल को सभी लोग बहुत अच्छे से समझना, क्यों? क्योंकि इससे आपको प्रेजेंट मार्केट सिनेरियो का सिस्टम समझ में आएगा, कैसे डंपिंग स्ट्रेटेजी काम करती है, वो सारी चीजें मैं समझाता हूं। क्लियर हुआ? तो toys were sold by domestic manufacturers. Earlier क्या है, जब जैसे आप देखोगे जब फॉरेन ट्रेड नहीं था उतना ज्यादा, तो इंडिया में जो कह सकते हैं कि छोटे बच्चे हैं उनको खेलने के लिए जो टॉयज वगैरह लगते हैं वो कहां से आते हैं, तो हमारे यहाँ के लोकल प्रोड्यूसर्स बनाते थे। अब वो लोकल प्रोड्यूसर्स ने जो सामान बना दिया, गुड्डे गुड़िया, ठीक है, उन्हीं से बच्चे खेला करते थे। तो अब क्या है कि जिस प्राइस पे उन्हें बेचना होगा वो बेचेगा कौन, डोमेस्टिक प्रोड्यूसर। डोमेस्टिक प्रोड्यूसर जैसा भी बनाना है, मिट्टी का गुड्डा बना के दे दिया, लाओ बेटा खेलो जाओ, ठीक है। तो उस तरह से क्या होगा, क्वालिटी नहीं होगी और हाई प्राइस पे बेच देते थे। फिर क्या होता है, ये चीज किसने देख ली, चाइनीज मैन्युफैक्चरर्स ने। चाइनीज चालाक तो होते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है कि Chinese manufacturers started exporting toys in India. Chinese market, जैसे चाइनीज मैन्युफैक्चरर्स जो है उन्होंने इंडियन मार्केट का पोटेंशियल टैप किया कि बहुत बच्चे इनको बहुत खिलौने चाहिए, ठीक है। तो उसके चलते उन्होंने क्या किया, कम दाम में प्रोडक्ट्स बेचना स्टार्ट कर दिया, कम दाम में प्रोडक्ट्स बेचना स्टार्ट कर दिया। क्या हो रहा है, ये फॉरेन ट्रेड हो रहा है, मतलब एक देश से दूसरे देश में ट्रेड होना स्टार्ट हुआ। तो अब यहाँ फॉरेन ट्रेड जो हो रहा है ना, एग्जांपल अच्छे से समझना क्योंकि आगे वाला, आगे आने वाले जो टॉपिक्स है ना वो भी इससे जुड़े हुए हैं, तो कनेक्ट करने में आसानी होगी। तो अब क्या हो रहा है कि यहाँ पे कम दाम में जब चाइनीज मैन्युफैक्चरर्स ने गुड्स बेचना चालू किए तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि अब आप एक बायर हो, सिंपल सी चीज, आप ये नहीं देखोगे made in India made in China, आप ये देखोगे कि ये सौ रुपए का या पचास रुपए का, क्या खरीदूं, पचास वाला खरीद लेते हैं, ठीक है। दैट इज अनदर थिंग कि अगर सौ रुपए वाला अच्छी क्वालिटी दे रहा तो आप सौ भी खरीदोगे, लेकिन इन जनरल अगर एक ही चीज, एक जैसी चीज अगर दो कीमत पे मिल रही है, एक ज्यादा एक कम है, तो किसी को भी शौक नहीं आएगा कि ज्यादा कीमत पे खरीदेगा, ठीक है। और चाइनीज टॉयज में जैसे देखोगे तो बहुत अजीब गरीब प्रकार के टॉयज आने लगे, उसमें बहुत सारे फंक्शंस वगैरह आने लगे, ठीक है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट था। तो उसके चलते क्या है कि जब उन्होंने लो प्राइस, लो प्राइस पे टॉयज इंडिया में बेचना चालू किए, ठीक है, और वहीं पे जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स थे जो कि हाई प्राइस पे बेच रहे थे, तो कंपटीशन हुआ, ठीक है, मार्केट का इंटीग्रेशन हो गया, फॉरेन ट्रेड हो रहा, वो तो समझ में आ गया आपको, लेकिन इसका एक और इंपैक्ट क्या हो रहा है, तो कंपटीशन हुआ। अब बायर्स इन इंडिया हैव, ठीक है, बायर्स इन इंडिया जो है now have the option to, option of choosing between Indian and the Chinese toys. आप इंडियन बायर हो, ईमानदारी से बताना, ठीक है, ऊपर वाला देख रहा है, क्या खरीदोगे आप, दिखती बात है आपको जब सस्ता प्रोडक्ट मिलेगा तो आप क्या खरीद लेंगे, सस्ता प्रोडक्ट खरीदोगे, ठीक है। तो इंडियन बायर्स ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, चाइनीज टॉयज को खरीदना चालू कर दिया, cheaper price and new design, ठीक है, नई नई डिजाइन, उछलते कूदते टॉयज थे, फिर नई डिजाइन थी और सस्ता था। Chinese toys become more popular in Indian market, ठीक है। और अब इसे आप एनालाइज करना, ये तो एग्जाम्पल था, इस एग्जाम्पल से अगर आप foreign trade and integration of market को समझोगे तो आपको एक सिंपल Economics समझ में आएगी, क्या कि जब फॉरेन ट्रेड होता है मार्केट इंटीग्रेट हो जाते हैं, मार्केट इंटीग्रेट होते हैं तो प्रोड्यूसर्स को क्या फायदा मिलता है। अब जैसे चाइनीज प्रोड्यूसर्स को क्या फायदा मिला, वो अपने डोमेस्टिक मार्केट से बियॉन्ड जाके अपने प्रोडक्ट्स को सेल कर पा रहे थे, ठीक है, अपने डोमेस्टिक मार्केट के अलावा दूसरे मार्केट्स में कंपीट कर पा रहे थे, एंड दे सक्सेसफुली कंपीटेड, ठीक है, मतलब उन्होंने सक्सेसफुली क्या किया, कंपटीशन में अपने आप को बनाए रखा कम दाम पे, और उन्होंने क्या कर दिया, धीरे धीरे इंडियन टॉय मैन्युफैक्चरर्स जो थे इन्हें बोला चलो ठीक है बाहर निकलो मार्केट से, उन्हें इन्होंने मार्केट से किक आउट कर दिया इंडियन डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को। अब जब ये स्थिति हो गई ना कि पूरा टॉय मार्केट जो उस पर चाइनीज, अ, टॉय मैन्युफैक्चरर्स ने कब्जा कर लिया इंडियन टॉय मार्केट पे, अब क्या है, अब इनके पास मोनोपोली आ गई है। जैसा क्या हुआ था, जैसा आप टेलीकॉम ऑपरेटर्स के केस में देखो क्या हुआ कि जियो आया, जियो कम दाम लेके आया, एक simple business strategy, dumping strategy कह सकते हैं इसे आप। क्या है, कम दाम पे लेके आया, दूसरे कॉम्पिटिटर्स के पसीने छुड़वा दिए, आधे कॉम्पिटिटर्स के पसीने छूट गए, रेस्ट इन पीस हो गए, डोकोमो टाइप बताया था मैंने मनी इन क्रेडिट में, ठीक है, छोटे छोटे जैसे आइडिया की स्थिति बुरी हो गई, वोडाफोन की स्थिति बुरी हो गई, एयरटेल टक्कर देता रहा फिर भी, ठीक है। और जब उन्हें ऐसा लगा कि अब हमने कॉम्पिटिशन लगभग खत्म कर दिया, अब वो भी प्राइस बढ़ा देंगे जियो, ठीक है, और बढ़ा है। तो वही चीज यहाँ पे भी हुई है क्या कि जैसे अगर आप देखोगे तो फॉरेन ट्रेड, फॉरेन ट्रेड से market integration आपकी बुक आपको इतना ही समझा रही है, लेकिन मैं उसके बियॉन्ड ले जाके आपको थोड़ा समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि इस तरह से क्या है सिंपल Economics. जैसे अगर आप देखोगे कि ये एक तरीका रहता है, आज अगर आपको कुछ ऐसा मिल रहा है, सस्ता मिल रहा है, फ्री मिल रहा है, तो ये फॉर श्योर है, लिख के ले लो मेरा आपसे कि कल क्या होगा, वो भी बिजनेस मॉडल में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे चीजें काम करती है, ठीक है, ऐसे चीजें मार्केट में काम करती है।
और यहां पे जो हमें समझना है वो क्या समझना है कि फॉरेन ट्रेड जो है, इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट जो है वो क्या है, वो जब होता है, और ये चाइनीज टॉयज के एग्जांपल से बताया तो इंडियन, अ, जो बायर्स उनके पास दो चॉइस थी और उन्होंने खरीदना चालू कर लिए। और इसे अगर हम एनालाइज करें तो इससे ये हुआ क्या कि 70 से 80% इंडियन मैन्युफैक्चरर्स जो थे, डोमेस्टिक टॉय मैन्युफैक्चरर्स जो थे वो मार्केट से बाहर हो गए, ठीक है। फॉरेन ट्रेड के चलते जो बायर्स के अ, उसकी बात करते हैं हम एडवांटेज की, तो बायर्स के पास ऑप्शन आया, बायर्स के पास ऑप्शन आया तो to, to choose from, quality improve हो गई, प्राइस रिड्यूस हो गया, आगे समझ में। तो वही जो हमने यहां पे ये थ्योरी में पढ़ा पूरा का पूरा, उसे चाइनीज टॉयज के एग्जाम्पल से बताया। लेकिन यहां पे अगर एक आपसे चीज पूछ ली जाए, फॉरेन ट्रेड का डिसएडवांटेज क्या है डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स के लिए, लिख पाओगे बताओ? तो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स के लिए फॉरेन ट्रेड का डिसएडवांटेज ये होता है कि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स जो है ना, अगर फॉरेन ट्रेड है और डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स उस पोजीशन में नहीं है कि वो फॉरेन ट्रेड, अ, जो कह सकता है कि जो इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स है उससे कंपीट कर पा रहे हैं, तो एक ना एक दिन क्या हो जाएगा कि जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स हैं, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स हैं, ठीक है, वो क्या हो जाएंगे, पैरिश हो जाएंगे। ये चीज हम लास्ट वीडियो के जो टॉपिक्स रहेंगे उसमें और पढ़ेंगे अच्छे से। मैं आपको एक हिंट देते चल रहा हूं कि आप एडवांटेज डिसएडवांटेज अगर पढ़ ही रहे हो कि फॉरेन ट्रेड का एडवांटेज क्या है प्रोड्यूसर को, तो प्रोड्यूसर्स को ऐसा है कि एक्सपैंड करने का मौका मिलता है, कॉस्ट रिड्यूस कर सकता है वो। लेकिन डिसएडवांटेज की बात करें डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर के लिए, तो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को डिसएडवांटेज यही है कि वो अगर कंपटीशन के लायक नहीं है तो वो पेरिश हो जाएगा, मार्केट से बाहर अपने आप निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका जो कॉम्पिटिटर है वो स्ट्रांग है, ठीक है, तो वो अपने आप मार्केट से बाहर हो जाएगा। समझ में आया? ये सारी चीजें थी किस चीज की, फॉरेन ट्रेड की, और किस तरह से इंटीग्रेशन होता है मार्केट का, वो मैंने आपको समझाई सिंपल शब्दों में। उम्मीद करता हूं चीजें क्लियर है यहां तक। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे globalisation के साथ। तो अब आपने प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज, एमएनसीज और फॉरेन ट्रेड, ये सारी चीजों को समझ लिया है। अब इन्हीं सारी चीजों के बेसिस पे एक अच्छी डेफिनेशन बनाएंगे globalisation की, कि आखिरकार globalisation क्या है, सिर्फ इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट नहीं है, कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है। तो अभी तक जितना पढ़ा है उसको सबको समराइज करेंगे हम नेक्स्ट। तो अभी के लिए हम क्या करते हैं, साइन ऑफ करते हैं। Stay connected, keep learning, together we can, we will. Thank you, thank you very much.